हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है saralbhasha चैनल पर। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जब भी हम बात करते हैं एक ऐसे जानवर की, ऑर्गेनिज्म की, जो गणपति जी को बहुत ही प्यारा होता है। गणपति जी, हाँ वही गणपति जी जिसे कोई कहते हैं गणेश, कोई कहते हैं लंबोदरा, कोई कहते हैं शिवपुत्र, कोई कहते हैं गणपति दादा। अपने वही गणपति जी की बात कर रहा हूँ मैं। तो उनका जो फेवरेट एनिमल है या उन्हें जो ऑर्गेनिज्म या एनिमल सबसे ज़्यादा पसंद है वो है chuha, यानी mouse, rat, undar. कितने सारे अलग-अलग नाम हैं चूहे के, है ना। और गणपति जी का वाहन जो है chuha ही माना जाता है। तो आप सब लोग, मैं श्योर हूँ कि गणपति महोत्सव आता है तब गणपति जी की मूर्ति अपने घर विराजते होंगे, तो आप नीचे देखते होंगे छोटा सा chuha रहता है जो उनका वाहन माना जाता है, उनके दिल के बहुत करीब होता है। तो फ्रेंड्स, आप लोग मानते हैं गणपति जी को, बहुत मानते हैं गणेश जी को, लेकिन अगर चूहे आपके घर पे बढ़ जा रहे हैं या फिर वो आतंक फैला रहे हैं किसी तरीके से, तो फिर आप क्या करें? क्योंकि एक तरफ आपका धर्म कह रहा है कि नहीं, हम गणपति जी को बहुत मानते हैं तो हम चूहे को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते, उसे मार नहीं सकते हैं। दूसरी तरफ chuha बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है। तो chuha किस टाइप से प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकता है हमारी लाइफ में, और धर्म के हिसाब से चूहे के बारे में क्या कहा गया है, और चूहों से निजात पाने के लिए आसान तरीका बिना उन्हें मारे वो क्या हो सकता है, इन सभी चीज़ों के बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो में। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है फ्रेंड्स, मेरे साथ आप पूरे वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहली बात कि अगर आप सोच रहे हैं कि चूहे को मारना है तो ये एक बहुत गलत आइडिया है। अगर चूहे को मार देंगे आप, एक तो वो हिंसा हो जाएगी। हम लोग रहते हैं भारत में, महात्मा गांधी के देश में, जहाँ पे हम बात करते हैं अहिंसा की, क्यों मारा जाए? chuha एक छोटे छोटी सी जान है बेचारा, उसको क्या मालूम कि वो आपको नुकसान पहुंचाएगा। उसको भगवान ने बनाया है, वो वैसे ही काम कर रहा है, ठीक है। चूहे की कुछ क्वालिटीज़ हैं। देखिए, उसकी जो दृष्टि होती है, देखने की ताकत है, वो इतनी स्ट्रांग नहीं है, लेकिन उसके सूंघने की ताकत है। और उसका सबसे बड़ा हथियार उसके तीक्ष्ण दांत हैं, शार्प टीथ, जिससे वो सब कुछ कुतर सकता है। तो अगर आपके समझो प्लॉट के कोई रजिस्ट्री है या फिर कोई ज़रूरी कागजात है, आपके सर्टिफिकेट वगैरह चूहे कुतर जाएं तो बड़ी मुश्किल पड़ सकती है, फिर आपको बहुत समय लगेगा वापस से उसको बनाने में।
या समझो कि इलेक्ट्रिसिटी के वायर हैं वो भी कुतर जाएं, पास पास वायर आ जाए, शॉर्ट सर्किट हो सकता है, हमारे घर में या ऑफिस में आग लग सकती है, तो ये तो बड़ी प्रॉब्लम है। प्लेग जैसी डेंजरस डिजीज़ भी चूहा फैला सकता है, वो कैरियर होता है प्लेग का। और साथ में आप देखें कि प्लेग तो बड़ी डिजीज़ है, लेकिन दूसरी बहुत सारी छोटे छोटे इन्फेक्शंस भी वो पैदा कर सकता है, आपके बच्चों के लिए डेट्रीमेंटल हो सकता है, हानिकारक हो सकता है। तो लंबे समय तक अगर चूहे आपके घर में हैं तो शायद वो घातक सिद्ध भी हो सकते हैं। इसलिए कुछ तो करना पड़ेगा फ्रेंड्स, है ना, बिना मारे। अब मारने के लिए क्या उपाय है कि बाज़ार में वो चूहे मारने की जो दवा आती है वो आप मिला दो कुछ खाने में या कहीं रख दो, बेचारा चूहा खा लेगा और फिर वो तड़प तड़प के वहीं मर जाएगा और फिर आपको वो चूहा बाहर फेंक देना है। एक मेथड लोग ये कह रहे हैं कि बड़ा अजीब सा मेथड है, पर है कि अगर एक बिल्ली आप पाल लेते हैं घर पे तो बिल्ली जहाँ रहेगी वहाँ चूहे तो आएंगे नहीं। लेकिन लोग ज़्यादातर कुत्ता पालना ही पसंद करते हैं। हमारे धर्म में भी कहा है कि कुत्ते को ही पालना चाहिए, क्योंकि पांडव भी जब गए थे स्वर्ग तो उनके साथ साथ श्वान चला था, यानी कुत्ता चला था, कोई बिल्ली तो नहीं चली थी। तो बिल्ली को पालना विदेशों में तो है, अपने देश में बहुत कम ऐसे घर आपको मिलेंगे जहाँ पे आपको बिल्ली मिलेगी, जहाँ बिल्ली पाल रखा है। हाँ, बिल्ली की दुश्मनी है कुत्तों के इसके साथ, चूहे चूहों के साथ, लेकिन फिर भी बिल्ली ये प्रैक्टिकल आइडिया तो नहीं लग रहा है। और अगर आप वो जहर यूज़ करेंगे जिससे बेचारे वो चूहे मर जाए, वो भी अच्छा आइडिया नहीं है। तो क्या करें फ्रेंड्स, अब हम देख लेते हैं। एक ये काम कर सकते हैं आप कि जो पीपरमेंट होता है, पीपरमेंट खाते हैं ना, गोलियां आती पीपरमेंट की, अमेरिकन रिसर्चर्स ने ये प्रूव किया है, सच में रिसर्च हुई थी उस पर, बहुत बड़ी रिसर्च सामने आई है अभी दो साल पहले ही। उन्होंने ये प्रूव किया है कि पिपरमेंट की जो खुशबू होती है वो चूहों को बिल्कुल पसंद नहीं होती है। तो अगर पिपरमेंट आप कपड़े में लपेट कर जगह जगह रख देंगे जहाँ जहाँ आपको लग रहा है कि चूहे नहीं आने चाहिए, तो चूहे आएंगे नहीं, आपके घर से बाहर भाग जाएंगे। पिपरमेंट की गोली नहीं है आपके पास तो पुदीने का पत्ता, उसको ही मिंट ही कहते हैं इंग्लिश में, तो उसकी खुशबू से भी उसको नफरत है, तो जगह जगह रख दीजिए आप पुदीने का पत्ता, उससे हो सकता है। पुदीने का पत्ता भी नहीं है तो तेज पत्ता तो होगा ही जो पुलाव में आप यूज़ करते हैं। तेज पत्ते की जो स्मेल है या खुशबू है, अपने लिए खुशबू है, उनके लिए वो स्मेल है, उनको भी वो सहन नहीं कर सकता। रिसर्चर्स ने ये बताए हैं। तो आप देखेंगे कि ये जो तेज पत्ता आप कपड़ों में रख दें या कोई जहाँ कागज़ आप इम्पोर्टेंट रख रहे हैं, जो आप चाहते हैं कि चूहा नहीं कुतर जाए, अगर चूहे का आतंक है आपके एरिया में, आपके घर में, आपके ऑफिस में, तेज पत्ता रख दीजिए, बहुत फ़ायदा हो जाएगा आपको। एक और तरीका मैं बताऊं, बहुत लोगों ने प्रयोग भी किया है, हमने भी किया था घर पे, वो ये है कि चूहा जो है वो एक ऐसा एक वो आता है, पिंजरा आता है, बाज़ार में इजीली मिल जाएगा पचास साठ रुपए का। उसमें ये सिस्टम रहता है कि आप रोटी लगा देंगे, chuha जैसे अंदर घुसेगा रोटी खाने के लिए और उसका दरवाज़ा बंद हो जाता है, उसके अंदर फंस जाता है, उसको बाहर दूर ले जाके फेंक देना है। एक और भी है, थोड़ी हिंसा तो है उसमें कि ऐसा बोर्ड आता है जिसमें आपको कुछ लगा देना है, ऐसी उसमें खुशबू निकलती है, इलेक्ट्रिसिटी द्वारा चलाते हैं, कि वो बोर्ड में कुछ चिपक चिपक जाने का ऐसा कुछ जेल लगा रहता है। chuha अगर उससे संपर्क में आ गया तो वही चिपक जाता है, फिर उसको निकाल देना है, लेकिन थोड़ा सा चूहे को तकलीफ होगी। मैं नहीं चाहूँगा कि इस मेथड को आप यूज़ करें। और जहाँ से chuha आ रहा है, जैसे आपको मालूम पड़ेगा कि चूहे का बिल बन गया है या कोई गड्ढा है वहाँ से chuha आ रहा है, कोई सॉफ्ट चीज़ रखोगे तो वो तो कुतर देगा उसको, उसके दांत बहुत तीक्ष्ण होते हैं, इसलिए लोहे की जाली आप लगा सकते हैं वहाँ पर, स्ट्रॉन्ग वाली जाली, तो वो chuha नहीं आएगा। ये सब मेथड्स आप अपना सकते हैं चूहे को रोकने के लिए या चूहे को अपने घर से बाहर ले जाने के लिए, ठीक है। तो ऐसे तो गणपति जी का वाहन है chuha या undar, लेकिन फिर भी ये डेंजरस भी हो सकता है, प्लेग फैलाता है। आपने, मैंने बताया आपको बहुत सारे तरीके से शॉर्ट सर्किट हो सकता है, बच्चों में इन्फेक्शन पैदा कर सकता है, आपके इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स और कपड़ों को भी आप कुतर सकता है। जो शादी में आपने ड्रेस पहनी थी, अगर वो ड्रेस समझो कि उसने कुतर दी तो कितना दुख होगा, इजंट it friend friends. तो इसलिए आप ये ध्यान रखिए और इसमें से ऐसा मेथड यूज़ करिए जिसमें हिंसा की कम से कम यूजेज हो, गणपति जी नाराज़ ना हो जाएं, उनका वाहन भी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलता हूँ किसी और दिन किसी और सॉल्यूशन के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।